प्रेट्स वेल्गम टू लास्ट में टूशन्स मेरा नाम है यतिन तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो के साथ तो आज के वीडियो से हम देखेंगे 1st law of thermodynamics 1st law of thermodynamics हमें क्या explain करता है जैसे हम पानी गरम करते है basic example लेते है तो पानी गरम करते है तो पानी से हम क्या कर रहे है कि इसको heat दे रहे है और वह उसको पानी को गरम कर रहे है तो वो work कर रहे है So, basic क्या है thermodynamics के 1st law का that is amount of heat given to the system is equal to amount of work done by the system या फिर वाइसे वरसा amount of work done by the system is equal to the amount of heat released by the system तो जिसमें Q होता है heat और W होता है work work done ओके तो अब यह हम इसका summation मतलब जितना भी heat दे रहा है जितना भी work कर रहा है उसको consider करने के लिए उसको हम summation दे देते है तो this makes the first law जो है amount of work done या फिर amount of heat transfer is equal to the amount of work done या फिर heat transfer वाईसे वरसा जो भी है equal to sign है तो दोनों equal है तो यह है basic first law of thermodynamics तो अभी इसको और अच्छे से explain करने के लिए अब मारे thermodynamics में एक बाबा ने एक experiment दिया है बाबा इन दे से scientist है no offense but हम explain करने के लिए बहुत easy बढ़ेगा और understanding के लिए बढ़ेगा इसलिए हम थोड़ा frank words use करते है तो अभी इसमें क्या है यह इनका नाम है जिन्हों ने यह explain किया experiment बहुत ही बड़े scientist है JP Jules ओके तो JP Jules सर ने क्या बताया है वो हम देखेंगे इस system में यह system बना के उन्होंने हमें explain किया है कि thermodynamics का first law कैसे work करता है तो जैसे इन्होंने यहाँ पर एक adiabatic vessel ले लिया है अभी adiabatic vessel क्या होता है तो adiabatic मतलब adiabatic में adiabatic एक process है actually जिसमें heat transfer नहीं होता या फिर heat का exchange नहीं होता अगर consider करते हैं यह hot water है तो इसका heat बाहर नहीं जाएगा या फिर बाहर से heat अंदर भी नहीं आ सकता तो उसे कहते हैं हम adiabatic या adiabatic process या adiabatic यह जो है वो vessel तो यह ऐसे एक adiabatic vessel है जो thermally isolated है इसे हम कह सकते हैं कि temperature उस पे change नहीं हो रहा अंदर का तो और एक है thermometer एक है fan जो operate हो रहा है इस weight से pulley के through तो चलिए देखते है experiment क्या है अभी इसमें जो यह weight है अगर weight हम खीचेंगे तो यह pulley rotate होके fan को rotate करेगा और यहां का temperature बढ़ा देगा जो temperature record करेगा यह thermometer तो अभी यह जो weight है इसको यह भी हमारे हम इसे हो set करके रखेंगे जो हमें पता होगा तो इसका weight और इसका जो temperature है वो दोनों measure कर लिया तो अभी हमें पता है कि इतना weight जब हम pull करेंगे या add करेंगे तो उसमें इतना temperature बढ़ेगा तो यह जो experiment है उसने यह prove कर दिया था कि amount of work done on the system is equal to amount of heat released by the system release मतलब क्या हुआ है कि यह work करते हो कि यहाँ पर heat release हुआ है जो पानी ने absorb कर लिया है जो हमने temperature measure कर लिया है तो ऐसा था यह joules का experiment जिसने हमें बहुत ही अच्छे से समझा दिया है first law of thermodynamics तो यह है basic first law thermodynamics का जो हमें पता होना चाहिए तो चलिए वीडियो यही पर end करते है तो like करना ना भूले लास्टमेंट्विशन चॉट कम पर आपको इसके आगे के नोट्स या फिर जो भी आपको वहां से solve हो सकते हैं थैंक यू तो यह जो यह जो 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 यह जो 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 ज